असलाम अलेकुम गईस क्या हल नहीं अमीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे आज की इस वीडियो में आपको कुछ इस तरह का लोगो डिजैन बनाना सिखाऊंगा जैसे क्या आप चेक कर रहे हैं तो चलिए जानते हैं इस तरह का लोगो हम कैसे डिजैन कर सकते हैं वह भी फ और इधर से इसको ओके प्रेस कर लेना है ओके प्रेस करने के बाद आपने यह जो न्यू टेक्स्ट का आप्शन आ रहा है तो आप सेंपल आपने इस पर डबल करना है डबल करने के बाद इसको आपने इधर से मिटा देना है उसके बाद आपने इधर एटाइप कर लेना है और उसके बाद इदर से okay करके done प्रेस कर लेना है थोड़ा इसका side आपने बढ़ा लेना है size बढ़ाने के बाद आपने a वाले section में आ जाना है इसका font हमने change करना है उसके लिए a b font का option में लेगा उस पर click करना है और यह जो मैं font इसमें use कर रहा हूं यह by default आपको pixel लेपर भी मिल जाएगा तो आपने उसको add कर लेना है यह वाला font है आपने इदर से ले लेना है ठीक है और इदर से okay प्रेस कर लेना है उसके बाद इसका size आपने कुछ बढ़ा लेना है, size बढ़ाने के बाद इसका color आपने black कर लेना है black करने के लिए color वाले option में आना है और इधर से इसको black कर लेना है black करने के बाद इसको कुछ इस तरह से center line कर लेना है करने के पाद थोड़ा इसका pou प्रिडर के सो अब्र इसके अच लेना आघुटे पर आधर सब्धिद सोटंदा करें, आधार के हो मैं प्रइसे ऊसको इक तो इसी स्टोर्ण इसको crawl करना गारी अशाध करना है। तो इसको आप कुछ इस तरह से क्रॉप करके इसको राइट क्लिक कर लेना है राइट क्लिक करने के बद आपने इसका साइज कुछ बढ़ा लेना है साइज कुछ इस तरह से इंक्रीज करके इसको इदर एड़ेस्ट कर लेना है इसके साथ कुछ इस तरह से आपने इसको करने के बाद आपने क्या करना है यह अठ्यक्ति के बाह्त करना करके प्ली analysis बड़ा के इसके इंदर कुछ इस तरह से इसको adjust कर लेना है कुछ इस तरह से adjust करने के बाद आपने तुबार आपने जो tiger png hide किया था इसको आपने unhide कर लेना है unhide करने के बाद आपने इधर से layer value option को हटा लेना है अभी आपने क्या करना है tiger जो tiger png is a copy बना लेनी और hexagonal relationships मेरा जाना है और इधर से copy बनाने के बाद आपने यह जो color white करने के बाद आपने इसको tu back कर लेना है तांकि यह इन के नीचे अजया ठीक है सब को लॉक कर लेना यह जो नीचे नीचे वाला एक टाइकर बचाए तो अपने इसको छोड़ देना अभी क्या होगा जैसे में इसको एड़्जेस्ट करेंगे तो ओनली यह वाला हमें देखें आगे पीछे मुग हो जाएगा तो आपने कुछ इस तरह से इसको इसके उपर कुछ इस तरह से adjust करने के बाद आपने layer वाले option पे click करना है और इदर से इन सब को check mark लगा के इनको एक आपस में merge कर लेना है combine कर लेना एक दूसरे से और इदर से confirmation करके ok press कर लेना है ok press करने के बाद ये layer वाले option को आपने हटा देना है और उसके बाद आपने इसका size कुछ इस तरह से बढ़ा लेना है इतना कुछ करने के बाद आपको एदर erase color का option मिलेगा simply आपने इदर आना है और इसको erase color कर लेना है कुछ इस तरह से आप इसको erase color करेंगे तो इस तरह से इसका ये बनके आपके पास आजाएगा इरेज करने के बाद यह जो tolerance है इसका आपने फुल बढ़ा लेनी है हंडर्ड कर लेनी है tolerance बढ़ाने के बाद आपने एक shape और लेनी है उसके लिए plus वाल ऐकोन पर click करना है और shapes में आ जाना है shapes में एक बाद यही shapes आपने ले लेना और उसको आपने बिल्कुल छोटा करलेना है चोटा करने के बाद यह जो ने कुछ थ्क राइड कर लेना है और इसके बाद यह जो हम्ने ऑभी यह कहले को हम तो बैक कर लेंगे तो इदर उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपने उदर से चाके डाउनलोड कर लेना है मैं सेम्प्ली इसमें एड़ कर लेता हूं टेक्श्चेर कलर और इदर से राइट किलिक कर लेता हूं तो कुछ इस तरह से इसमें texture color aid हो गया है अभी आपने क्या करना है अगर आप color वगरा भी देना चाहे तो वह भी दे सकते हैं अपने हसाब से मैंने इसमें golden texture aid किया है तो अभी आपने क्या करना है थोड़ा नीचे आने इंबोस वाले option में और इसके बाद इंबोस को इसको enable क कर लेना है और कुछ इस तरह से इंबोस वगरा के setting आप कर सकते हैं जिदर आपको अच्छा लगे अपने उधर कर लेने हैं यह देखें बहुत सारे options इदर मिल रहे हैं आपको इंबोस में ठीक है तो इंबाइन लाइट वगरा है आपने वह अपने हसाब से इसमें set कर लेन है इस ट्रोक को इनेबल करने के बाद इस ट्रोक आपने कलर इदर से चेंज कर लेना है जो कलर आपको अच्छा लेका आपने वही कलर इसमें एट कर लेना है और उसके बाद आपने कुछ इस ट्रोक इस तरह से ठीक है जिदर आपको अच्छा लेका आपने उदर इसका स्ट add कर लेना है इसमें जैसे कि मैं देखता हूं यह यह वाला देखिए background में इसमें add कर लिया है कुछ इस तरह से हमारा logo बनके ready हो चुका है अभी इसको save करने के लिए अपने इधर save वाले option पर click करना है और यह जो dimension लिखा हुआ है तो आपने इधर से select रहना है where ultra ठीक है तो आपने इधर से ultra select करके इसको save to gallery कर लेना तो कुछ इस तरह से हमारा logo बनके ready हो चुका है अगर वीडियो आपको चलेगे तो वीडियो को like और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दो और bell icon को प्रेस कर लें क्याने वाले वीडियो की notification आपको मिलती रहे मिलते है next वीडियो में तब तक दीजिए अजादत अल्लाहाफिज